के लिए दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूं। दोस्तों ब्रह्मास्त्र वो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यह दोस्तों। 25 क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं जीके के, और ये 25 के 25 ऐसे क्वेश्चन लेके आया हूं आज की क्लास में जो कि आपकी एग्जाम में, पशु परिचर की एग्जाम में हूबहू देखने को मिलेंगे। दोस्तों यदि आपको पशु परिचर यानी कि Animal Attendent सच में ही बनना है और 17 लाख जो फॉर्म आए हैं, 17,64,000, उन सभी में आपको आगे जाकर के जो 6,000 पद है उन 6000 पदों के अंदर आपको आना है, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए और आप लोगों की तैयारी में चार चांद लगा देंगे मित्रों। यदि आप रोजाना मैं जो जितने भी क्वेश्चन करवाऊंगा यदि आप कर लेते हो तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता, चाहे मैथ के क्वेश्चन हो चाहे आपके जीके के क्वेश्चन हो, दोनों क्वेश्चन मैं करवाऊंगा। आप मेरे साथ तैयार हो जाओ। और पार्ट बी भी करवा रहा हूं, वो कहां करवा रहा हूं वो मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं क्लास को। पहला क्वेश्चन, राजस्थान सरकार द्वारा 7 अगस्त 2023 को जारी अधिसूचना के अनुसार नवगठित जिलों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन है जो नए करंट अनुसार भी एक क्वेश्चन है। चलिएगा, राजस्थान सरकार द्वारा 7 अगस्त 2023 को जारी अधिसूचना के अनुसार नवगठित जिलों की संख्या कितनी है? हूबहू पेपर है दोस्तों, ये आपका हूबहू पेपर ऐसे समझ लो। तो 50 जिले, कितने? 50 जिले आपको याद रखना है। 50 है कि कितने हैं? नवगठित, नवगठित पूछा है यहाँ पर, क्या पूछा है? क्वेश्चन पढ़ने में गलती कर दी तो नंबर कट जाएंगे। 50 लगाएंगे बहुत सारे विद्यार्थी, परंतु जो मेरे से पढ़ेंगे वो 50 नहीं लगाएंगे। क्या पूछा है? नवगठित, तो नवगठित है 19, तो अपना ऑप्शन नंबर डी सही होगा। समझ गए बात को? समझ रहे हो बात को? आप बहुत सारे विद्यार्थी लगाएंगे 50, पर 50 गलत होगा, क्योंकि आप पढ़ रहे हो मेरे से तो आपका सिलेक्शन होगा। प्रश्न अगला, वर्ष 2022-23 में राजस्थान का कुल खाद्यान्न उत्पादन अनुमानित है। तो 2022-23 में राजस्थान का कुल खाद्यान्न उत्पादन अनुमानित कितना है? तो इसका जवाब होगा मित्रों दो सौ तिरपन पॉइंट निन्यानवे मीट्रिक टन। इसका सही जवाब हो जाएगा सभी के सभी विद्यार्थियों का। चलिएगा दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये रहा क्वेश्चन है, इंदिरा रसोई योजना के अंतर्गत राजस्थान सरकार द्वारा प्रति थाली अनुदान दिया जाता है। तो इंदिरा रसोई योजना, अब इस इंदिरा रसोई योजना का नाम क्या कर दिया है? अन्नपूर्णा योजना। क्या उन अन्नपूर्णा रसोई योजना कर दिया है, और उसमें भी जो रेट तो रेट तो यही रहेगी, ठीक है, अन्नपूर्णा के नाम से आएगा। अब अन्नपूर्णा रसोई योजना के अंतर्गत राजस्थान सरकार द्वारा प्रति थाली अनुदान दिया जाएगा, कितने रुपए का? तो जवाब होगा 17 रुपए का अनुदान दिया जाएगा। अगला प्रश्न, किस हिंदू महीने विक्रम संवत में तेजा दशमी मनाई जाती है?
तो तेजा दशमी कब मनाई जाती है मित्रों? तो जय बोलो तेजा जी महाराज की दोस्तों जय। तो चलिए दोस्तों इस प्रकार आपके जो है जयकारों के साथ आगे बढ़ते रहिए और आप लोगों का सिलेक्शन श्योर होगा दोस्तों। तो भादवा में मनाई जाती है विजयदशमी, विजयदशमी क्या तेजा दशमी, सॉरी विजयदशमी तो अलग है और तेजा दशमी ये ये क्या है? तेजा दशमी। तो तेजा दशमी कब मनाई जाती है? भादवा में मनाई जाती है। क्या? भादवा में। अगला प्रश्न, किशनगढ़ चित्रकला शैली के संरक्षक सावन सिंह की मृत्यु कहाँ हुई? तो सावन सिंह, सावन सिंह की मृत्यु कहाँ पे हुई है मित्रों? तो सावन सिंह की मृत्यु हुई है वृंदावन में। दोस्तों आपने सुना होगा का बनी ठनी, बनी ठनी कहाँ की चित्रशैली है? किशनगढ़ की। और दोस्तों किसके काल में? सावन सिंह के काल में बनाई गई थी। तो ये किसके, आपको ये याद रखना है, बनी ठनी कहाँ की है? किशनगढ़ की। क्वेश्चन आता रहता है। और इसके बनी ठनी का जो कलाकार कौन है? वह निहाल चंद है। कौन? निहाल चंद। राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड माना जाता है। तो राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूरे के पूरे 25 के 25 ब्रह्मास्त्र साबित होंगे, समझ लो आपके नंबर पक्के हो गए, आपका सिलेक्शन पक्का हो गया, मेरे साथ आज जुड़ गए तो आप समझ लो। चलिए जवाब हो जाएगा अलवर के निकट नीमूचाणा में घटित कांड को दोस्तों जो है अलवर के, इसको बोलते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड। और गांधी जी ने इसको संज्ञा दी थी डबल डायर की, यानी कि दोहरी यहाँ पर जो इस प्रकार का ये घटित काम किया गया था, इसको जलियांवाला बाग हत्याकांड की संज्ञा जो है महात्मा गांधी ने भी दी थी, दोहरी डायर संधि। चलिएगा अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी मांड गायिका बीकानेर से संबंधित नहीं है? दोस्तों ऐसी कौन सी गायिका है जो जो है कहां से? बीकानेर से संबंध नहीं रखती है। तो बन्नो बेगम का संबंध बीकानेर से नहीं है, जबकि गौरी देवी, अल्लाह जिलाई बाई, जिलाई अल्लाह, अल्लाह जिलाई बाई, इन सब दोनों का संबंध तो बीकानेर से है, बन्नो बेगम का संबंध बीकानेर से नहीं है, याद रखना। मांड गायिका है पर तीनों। सोनारगढ़ दुर्ग है, सोनारगढ़ दुर्ग है, तो सोनारगढ़ दुर्ग किस टाइप का दुर्ग है? दानव दुर्ग है। किस टाइप का? दानव दुर्ग है दोस्तों, दानव दुर्ग। दानव दुर्ग मतलब जो रेत में होता है, बजरी में जो होता है, सैंड में जो होता है, उसको बोलते हैं दानव दुर्ग। अगला प्रश्न, मीराबाई के प्रसिद्ध रचना है। मीराबाई की प्रसिद्ध रचना कौन सी है? मीराबाई की, जो राजस्थान की मीरा है, इनका जन्म स्थान तो कुड़की ग्राम पाली है और इनकी शादी हुई थी मेवाड़ में। कहाँ? मेवाड़ में हुई थी। तो ये भी आप याद रखना ही है। तो रहने वाली कहाँ की है? मारवाड़ की। कहाँ की है? मारवाड़ की। शादी कहाँ हुई? मेवाड़ में। तो दोनों बात याद रखना, ठीक है। तो चलो बताओ इसका आंसर, जवाब हो जाएगा पदावली। कौन सी रचना है दोस्तों मीराबाई की? तो ये है पदावली। और आपसे पूछ लिया जाए कि ये गुण भक्ति की है या निर्गुण भक्ति की या सगुण भक्ति की? किसकी है दोस्तों? मीराबाई। तो मीराबाई है सगुण भक्ति की। किसकी? सगुण भक्ति की। तो ये भगवान वगैरह को मानती है, पूजती है, क्योंकि इन्होंने श्री कृष्ण को अपना पति रूप में माना था। तो ये आप याद रखना। अगला प्रश्न, किसने राजरूपक की भूमिका में डिंगल को राजस्थानी भाषा कहा? किसने राजरूपक की भूमिका में डिंगल को दोस्तों राजस्थानी भाषा का, डिंगल को राजस्थानी भाषा का? जवाब हो जाएगा पंडित रामकरण आसोपा ने। पंडित रामकरण आसोपा। दोस्तों ये क्वेश्चन ब्रह्मास्त्र है आप लोगों के लिए, ब्रह्मास्त्र। जैसे ब्रह्मास्त्र दोस्तों इंपॉर्टेंट है, वैसे समझ लो ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिएगा, मध्यकालीन राजस्व व्यवस्था में नौकरशाह के रूप में नियुक्त किया जाता है। मध्यकालीन राजस्व व्यवस्था में नौकरशाह के रूप में नियुक्त किया जाता है। जवाब दो फटाफट, तो हो जाएगा मृतस ददी। क्या हो जाएगा? मृतस ददी। तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा। तीमणिया पहना जाता है, तो तीमणिया कहाँ पहनते हैं भाई? जितने भी क्वेश्चन होंगे इंपॉर्टेंट हो मैं करवा दूंगा आने वाले पूरे के पूरे समय में। चिंता छोड़ दो आप, आप छोड़ो चिंता और चिंता मुझे करने दो, आप बस तैयारी करो। तीमणिया पहना जाता है, तो तीमणिया को कहाँ पहनते हैं? तो तीमणिया को गले में पहनते हैं। कहाँ पहनते हैं मित्रों? तीमणिया को गले में पहना जाता है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा क्षेत्र बालू का स्तूप मुक्त है? बालू का से मुक्त, यानी कि बालू का स्तूप मुक्त पूछ रहे हैं, मुक्त मुक्त मुक्त। तो याद रखो मुक्त कौन है, तो मुक्त याद रखो भाई फटाफट। तो बालू का स्तूप मुक्त क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा फलोदी पोकरण। क्या होगा? फलोदी और पोकरण, इसका सही जवाब होगा मेरे दोस्तों। चलो अगला प्रश्न आप लोगों के लिए ये रहा, बताओ फटाफट, सभी के सभी विद्यार्थी आंसर देंगे। चलो रे मेरे दोस्तों, ये लो करो सुमेलित। सुमेलित संप्रदाय, प्रमुख पीठ या गद्दी आपको सुमेलित करना है। चलो, गुदड़ संप्रदाय कहां पर है इनकी प्रमुख पीठ? दांतड़ा भीलवाड़ा में। नवल संप्रदाय इनकी पीठ है नवल की जोधपुर में। चरणदासी संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ है? दिल्ली में। और अलखिया संप्रदाय की बीकानेर में। इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा? सही होगा। गुदड़ संप्रदाय दांतड़ा भीलवाड़ा, नवल संप्रदाय जोधपुर में, चरणदासी दिल्ली में, अलखिया संप्रदाय बीकानेर में। इंपॉर्टेंट है, याद रख लो। अगला प्रश्न आपके लिए, मुगल विरोधी कार्यवाही की दृष्टि से महाराणा प्रताप का पद प्रदर्शक माना जाता है। महाराणा प्रताप का पद प्रदर्शक किसको माना जाता है? तो वो माना जाता है दोस्तों राव चंद्रसेन को, जिनको कहा जाता है मारवाड़ का भूला बिसरा राजा। दोस्तों यही है, और इनको मारवाड़ का महाराणा प्रताप भी कहा जाता है। इन्होंने कभी अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की, मरते दम तक स्वीकार नहीं की दोस्तों, पूरे हमेशा हमेशा के लिए भटकते रहे इधर से उधर, परंतु दोस्तों क्या दोस्तों इन्होंने अपनी जो है एकदम पावरफुल राजा थे ये। क्या थे? पावरफुल थे, कभी ये झुके नहीं, कभी क्या है झुके नहीं है। तो ये आप याद रखना कि मुगलों के सामने नहीं झुके, इसलिए महाराणा प्रताप ही नहीं झुके, इसलिए महाराणा प्रताप का पद प्रदर्शक है ये दोस्तों, याद रखना इंपॉर्टेंट है। राजस्थान की संस्कृति में मुगदना क्या है? अरे मुगदना बताओ भाई, मुगदना क्या है? तो मुगदना होता है भोजन पकाने के लिए लकड़ियों जो विनायक स्थापना के पश्चात लाई जाती है। भोजन पकाने के लिए लकड़ियां, लड़कियां नहीं, लकड़ियां जो विनायक स्थापना के पश्चात लाई जाती है उनको बोलते हैं मुगदना। क्या बोलेंगे? मुगदना। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी कविता सुनने के बाद शाही नरेश royal king British viceroy से मिलने के लिए दिल्ली नहीं गए? तो आपको पता है दोस्तों, बताओ कौन सा है? रॉयल किंग शाही नरेश से ब्रिटिश वाइसराय से मिलने नहीं गए थे। मेवाड़ के एक राजा थे, उनको एक कहानी लिख के भेजी थी। कौन सी कहानी लिख के भेजी थी रे भाई बता दो? तो वो थी चेतावनी रा चुंगटिया, चेतावनी रा चुंगटिया। याद रखना इस कहानियों को सुनकर, इसको प्रेरित होकर इस कहानी से, और दोस्तों जो मेवाड़ के राजा थे वो मिलने नहीं गए, याद रखिएगा। अगला प्रश्न, राजस्थान की जलवायु से संबंधित कौन सी विशेषता नहीं है? याद रखना, यहां थोड़ा ध्यान दिया करो, नहीं है और है में नहीं है बताओ। तो पर्याप्त वर्षा हमारे यहाँ कहाँ होती है भाई? नहीं होती है। भिन्न जलवायु यहाँ पर अनावृष्टि होती है, तापमान में भिन्नता है, पर पर्याप्त वर्षा नहीं होती है। ये गलत है भाई, ये विशेषता नहीं है हमारी। 2001 क्वेश्चन है अगला, 2001 से 2011 के दशक में राजस्थान की जनसंख्या में वृद्धि दर रही है, तो राजस्थान में कितनी वृद्धि दर रही है जनसंख्या की, बताना कृपया करके आप लोग। चलिएगा फटाफट जवाब होगा, कितनी प्रतिशत वृद्धि दर रही है? 21.3% की वृद्धि दर देखने को मिली है हमारे राजस्थान में। अगला प्रश्न, राज्यपाल अपना त्याग पत्र संबोधित करता है, यानी कि राज्यपाल साहब, जैसे कलराज मिश्र हमारे राज्यपाल हैं कि नहीं, है ना कलराज मिश्र। और कलराज मिश्र का मन करता है कि अब मैं परेशान हो गया हूं, अब मुझे नहीं रहना गवर्नर राज्यपाल, अब मैं इस्तीफा दे रहा हूं, त्याग पत्र दे रहा हूं। तो किसको देंगे? तो ये राष्ट्रपति को देंगे दोस्त, क्योंकि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत बने रहते हैं, इसलिए ये राष्ट्रपति को ही इस्तीफा देंगे अपना। चलो अगला प्रश्न आपके लिए ये रहा दोस्तों क्वेश्चन, राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्या सही नहीं है बताना है आपको। चलो तो सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, बिल्कुल दोस्तों की जाती है। और सदस्य अपने पद त्याग की तारीख से छः वर्ष की अवधि और पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेके और इसमें से जो भी पहले वो अपना पद त्याग करेगा, तो ये गलत है भैया ना, ये क्या है, गलत है, ये आप आंसर हो जाएगा। सदस्य अपनी पदावली की समाप्ति पर उस पद पर पुनर्नियुक्त का पात्र नहीं होगा, ये भी सही है। सदस्य अपने पद के साथ राजस्थान राज्यपाल द्वारा निलंबित किया जा सकता है, बिल्कुल निलंबित किया जा सकता है, जैसे बाबूलाल कटारा को निलंबित किया गया था, हटाया नहीं जा सकता, निलंबित किया जा सकता है राज्यपाल के द्वारा। ठीक है, समझ गए। निलंबित हटा कौन सकता है, तो ये राष्ट्रपति कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी अपना सही होगा इसका, मतलब गलत ढूंढना था, ये गलत है। अगला प्रश्न आप लोगों के लिए ये रहा दोस्तों, अगला क्वेश्चन। चलो निम्नलिखित को सुमेलित करना है, नदी और उत्पत्ति स्थान। नदी और उत्पत्ति स्थान, साबी, साबी नदी का उद्गम होता है सेवर की पहाड़ियों से। बेड़च नदी का उद्गम होता है गोगुंदा की पहाड़ियों से। कोटारी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? कोटारी का दिवेर की पहाड़ियों से और कांतली का खंडेला की पहाड़ियों से। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। साबी नदी का उद्गम सेवर की पहाड़ियों से, बेड़च नदी का उद्गम गोगुंदा की पहाड़ियों से, कोटारी नदी का उद्गम दिवेर की पहाड़ियों से और कांतली नदी का उद्गम खंडेला की पहाड़ियों से। याद रहेगा कि नहीं रहेगा? रहेगा ना, रहेगा कि नहीं रहेगा? बिल्कुल, बहुत बढ़िया। चलो अगला प्रश्न में चलते हैं। ये रहा, गलत युग्म को चुनिए। खनिज दे रखा है और खान दे रखा है, गलत जो भी युग्म दिख जाए उसको टिक कर दो, वही आंसर होगा अपना। चलो, चूना पत्थर कन्नोई सही है, मैग्नेसाइट सही है, सेंड्रा पाली, पन्ना काला गुमान राजसमंद सही है, बेंटोनाइट भाई गलत है, बेंटोनाइट क्या है, गलत दे रखा है यहाँ पर, गलत ढूंढना था। अगला प्रश्न, धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई? धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई कृष्ण दत्त पालीवाल जी के द्वारा, कृष्ण दत्त पालीवाल जी के द्वारा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से राजस्थान की किस ऐतिहासिक धरोहर को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है? यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है मित्रों, तो हो जाएगा जंतर मंतर। जंतर मंतर वेदशाला जयपुर में है ना, इसको दोस्तों वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है यूनेस्को के द्वारा। ठीक है, याद रखोगे, रखोगे कि नहीं रखोगे? ये 25 क्वेश्चन ऐसे समझ लो आप लोगों के लिए अमृत साबित होंगे। ये 25 क्वेश्चन जो मैंने आज करवाए हैं आप लोगों को, ये समझ लो आपके नंबर पूरे पूरे दे के जाएंगे। और आप लोग मेरे साथ रोजाना जुड़े रहे तो 25 क्वेश्चन तो ये रोजाना करवाऊंगा ही करवाऊंगा, 25 से ज़्यादा भी करवा दूंगा। और मैथ की भी गारंटी मैं लेता हूं, पूरे नंबर दिलाऊंगा। मैथ में पढ़ाऊंगा, साइंस में पढ़ाऊंगा, पार्ट बी में पढ़ाऊंगा। चिंता क्यों कर रहे हो आप लोग? कौन कौन से चैनल में पढ़ाऊंगा सब बताऊंगा। दोस्तों पार्ट बी पढ़ना है आपको तो डिस्क्रिप्शन में एक चैनल का लिंक मिलेगा, या सर्च कर लेना गारंटी सरकारी जॉब, या तो सर्च कर लेना गारंटी सरकारी जॉब, या दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। और आपको साइंस पढ़नी है तो साइंस का भी यूट्यूब चैनल का लिंक मिलेगा, तो यूट्यूब चैनल साइंस वाला भी आप पढ़ सकते हो, आप पार्ट बी भी पढ़ सकते हो, और पार्ट ए इसमें करवाऊंगा।
पार्ट एक के जीके और मैथ इसमें करवाऊंगा, करंट इसमें करवाऊंगा, परंतु साइंस दूसरे चैनल में करवाऊंगा और पार्ट बी है वो अलग चैनल में करवाऊंगा। आप तीनों चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, मैं गारंटी देता हूं आप लोगों को सिलेक्शन कोई नहीं रोकेगा, सिलेक्शन कोई नहीं रोकेगा। इस बार लिख लो, इस वीडियो को सेव कर लो आप लोग, आप लोगों की गारंटी मेरे साथ है इस बार, ठीक है दोस्तों। मैंने पहले भी बहुत लोगों को दोस्तों पढ़ाया है और बहुत लोग नौकरी लगे हैं, ठीक है। तो आप लोगों को विश्वास है, भरोसा है, और दोस्तों भरोसा ही सबसे बड़ी चीज है। यदि आप लोग भरोसा रखते हो तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि आप लोगों का सिलेक्शन मैं करवाऊंगा यदि आप रोजाना मेरे साथ जुड़े तो। धन्यवाद मित्रों, मैं मिलता हूं नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान मित्रों।